සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
We the people Saman Sangh. और we the people Saman Sangha में जो लोग पिछले कई साल से जमीन पर छोटी छोटी मीटिंग कर रहे हैं या अब पिछले नौ महीने से जूम पे लगातार 200-250 आदमी और 300 तक भी पहुंच गए हैं, 330-35 तक भी, जो लगातार मिल रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, वो किसी की टांग नहीं खींचते, leg pulling नहीं करते। और ये बात समण संघ दावे से कह सकता है कि समण संघ में आज तक भी कोई किसी की टांग नहीं खींचता, leg pulling नहीं करता। तो पूछें दावे किस आधार पर दावा है? दावा इस आधार पर है कि यहां जितने भी लोग हैं उनकी टांगें हैं ही नहीं, उनकी लेग ही नहीं है। जब उनकी टांगें ही नहीं है, लेग ही नहीं है, तो कोई खींचेगा क्या? यहां तो सबके हाथ हैं, तो सब एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं। तो कहते ये कैसे हो सकता है? मनुष्य है, लोग हैं और उनकी टांगें नहीं हैं। दरअसल जो टांगें खींचने का मुहावरा है वो कैसे बना हुआ है? वो बना हुआ है किसी का पद खींचना। कोई प्रधानी के पद पे है तो उसके पीछे लगे हुए लोग हैं कि इसके प्रधानी के पद को खींच लो। कोई जनरल सेक्रेटरी के पद पर है तो कह रहा इसका पद खींच लो। कोई मिनिस्टर हो गया, कोई एमएलए हो गया, कोई किसी ग्रुप का, समूह का, संस्था का कुछ पदाधिकारी हो गया तो कहता है इसको नीचे उतारो, उसको leg pulling बोलते हैं, टांग खींचना बोलते हैं उसको, उसके पद से पद स्थापित करना, हटाना, डिस्प्लेस करना। कोई किसी की प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, तो उसके मान सम्मान को खराब करना, डाउन करना, उसको कहते हैं कि टांग खींचना। कोई मनगढ़ंत बातें कर रहा है, उसकी बात को काटना, तो कहते हैं कि ये मेरी बात काटता है, मेरी टांग खींचता है। कोई किसी का अधिकार ले जाए, उसको कहते हैं कि ये टांग खींच रहा है। कोई किसी का पैसा मार ले तो कहते हैं ये मेरे को नीचे खींचता है। मतलब उसकी पोजीशन से, उसके पद से, उसकी प्रतिष्ठा से, उसके मान से, उसके सम्मान से, उसके पैसे से, जो चीज उस, जो चीज उसने अचीव किया उससे नीचे करना। तो यहां we the people समण संघ में कोई ऐसी चीज है ही नहीं।
यहाँ ना तो कोई पद है, ना यहाँ कोई पोजीशन है, यहाँ सारे लोग बराबर हैं। पहले भी बराबर थे, बुद्ध से पहले भी बराबर थे, बुद्ध के बाद भी बराबर थे, बुद्ध के समय बराबर थे, अशोक के समय बराबर थे, और अभी भी वही प्रथा, वही परंपरा, वही समण संघ है, सारे बराबर हैं। यहाँ तक कि बुद्ध ने जो अपने शिष्यों को सिखाया और पढ़ाया, वो भी बुद्ध को भंते कहते थे और बुद्ध भी उनको भंते कहते थे। यानी कि संबोधन भी एक है, यहाँ भी एक ही संबोधन है। यहाँ जो नर है एक दूसरे को सर कह के बात करते हैं, चाहे कोई कैसा भी है, चाहे कम उम्र का है, ज्यादा उम्र का है, ज्यादा पढ़ा लिखा है, कम पढ़ा लिखा है, अनपढ़ है, गंवार है, छोटे साइज का है, बड़े साइज का है, कैसा भी व्यक्ति है, अगर वो नर है तो उसको सर कह के बोलते हैं और कोई नारी है तो उसको बहन जी कह के बोलते हैं, कैसी भी नारी है। तो संबोधन बिल्कुल बराबर के हैं, तो अधिकार बराबर के हैं कि कोई भी व्यक्ति अपनी बात को रख सकता है, बोल सकता है, कह सकता है। सभा जब तक नहीं उठती जब तक अंतिम व्यक्ति की बात ना सुनी जाए। और बात सुनेगा कौन? कोई व्यक्ति मुखिया तो है नहीं, कोई प्रधान नहीं, यहाँ सब बराबर होते हैं, तो बात सुनती है पूरी सभा, यानी कि समण संघ सुनता है बात उसकी। काम की बात हो तो संघ सुन लेता है, काम की बात ना हो तो कहते हैं कि ये बहुमत में ठीक नहीं है, इसको चुप हो जाओ, तो बैठ जाता है। तो खाना यहाँ कोई ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ छप्पन भोग लेके आए, कोई अट्ठाईस भोग लेके आए, कोई पांच भोग लेके आए, सब अपना खाना लेके आते हैं। जब समण संघ में बैठते हैं, वही छह पराठे, चार पराठे, छह पराठे अचार के साथ, और वो भी अपने नहीं खा सकते, तो सारे मिलके बैठेंगे खाएंगे। तो संघ का नियम है कि खाना मिलके खाना है, कोई ना भी लाया तो कोई बात नहीं, संघ का खाना है, संघ उसको खाना देता है, बराबर खाते हैं, चाहे एक रोटी हिस्से में आए चाहे दो आए। और अधिकतर जितनी भी मीटिंग हुई है सब में खाना बचा ही है, क्योंकि सब समझदार हैं, दो की जगह चार ही फालतू लाते हैं। खाना कई बार आसपास में बांटना भी पड़ता है, तो कोई किसी का पैसा नहीं लेता तो टांग क्या खींचेगा। कोई किसी को ये कह ही नहीं सकता तेरी कार में गया था मैं, या तू मेरी कार में गया था, मैंने तेरा पेट्रोल खर्च किया, क्योंकि यहाँ तो नियम है आएगा जाएगा अपने पैसे से, और अगर समण संघ में किसी की कार में बैठ कर जाएगा तो बराबर का पैसा उसको देगा, तो टांग क्या खींचेगा। तो कोई कह सकता है मेरे यहाँ रुके, मेरे यहाँ आए, तो उसका भी नियम है समण संघ में, किसी के यहाँ जाओगे और रुकोगे अपने शहर से बाहर तो लिफाफे में बंद करके उसको कुछ अमाउंट दोगे। वैसे पांच सौ रुपये निर्धारित है, देख लो मौके पे कि पांच सौ, तीन सौ, चार सौ, छह सौ जो भी उसका लगा हुआ है अंदाजा करके लिफाफे में रख के दे दो। लेने वाले की मर्जी है ले या ना ले, मगर आपकी जिम्मेदारी है कि आप दें तो लोग पैसे देते हैं। तो क्या टांग खींचेगा, हमने तो दिए, तूने लिए ना लिए तेरी मर्जी, और हम तो रिक्वेस्ट से सम्मान से दे रहे हैं, भाई ले ले, समण संघ का नियम है तो लेने चाहिए, और नहीं लेते हो तो आपकी सम्मान की बात है, प्यार की बात है, मगर टांग नहीं खींच सकता क्योंकि टांग है ही नहीं। कोई किसी का फ्री का खाएगा तो ही तो टांग खींचेगा। मेरा खा गया, मेरा मेरी गाड़ी में बैठा, मेरे स्कूटर पर बैठा, मेरे साथ बैठा, मैंने इसको बढ़ाया, मैंने इसको चढ़ाया, मैंने इसको ये किया, तो यहाँ कोई सिफारिश भी नहीं होती।
यहाँ कोई किसी के कहने से ना ऊपर चढ़ता है, ना नीचे चढ़ता है, क्योंकि ना तो यहाँ ऊपर है, ना यहाँ नीचे है। यहाँ तो सारे के सारे ज़मीन पे बैठते हैं। अगर ज़मीन है तो फ्री की जगह बैठते हैं, और अगर कुर्सी है तो सब कुर्सी पे बैठेंगे और कुर्सी का पैसा खुद देंगे किराया। कुर्सी का पैसे का किराया कोई और नहीं दे सकता। आपको कुर्सी बैठना है तो कुर्सी आ जाएँगी, उसका खर्चा देना पड़ेगा। तो क्या टांग खींचोगे? आप तो किसी की कुर्सी पर बैठ के भी नहीं आए। तो कोई माला भी नहीं बनाने वाला यहाँ। कोई आपको बीच की कुर्सी देके प्रधान नहीं बनाने वाला, अध्यक्ष नहीं बनाने वाला, कोई प्रमुख वक्ता, कोई वक्ता, कोई अतिथि, कोई सम्मानित अतिथि, कोई विशिष्ट अतिथि, कोई स्पेशल अतिथि, कुछ नहीं बनाने वाला। है ही नहीं, मंच ही नहीं है यहाँ। मंच नहीं है, माला नहीं है, पोजिशन नहीं है, तो टांग क्या खींचोगे? तो यहाँ कोई किसी का पैसा लेता भी नहीं है, अकाउंट ही नहीं है यहाँ, अकाउंट बनेगा नहीं। तो समण संघ आजीवन पूरी ज़िंदगी, पहले भी और अभी भी पब्लिक से पैसे नहीं लेता। इसका खर्चा जो कार्यक्रम लगाते हैं, जो चलाते हैं, वो आपस में शेयर करते हैं। बहुत मिनिमम खर्चा है, सौ दो सौ रुपए का बैनर है और बाकी कुछ थोड़ा बहुत होता है वो कर लेते हैं आपस में, और किसी को कहते भी नहीं है। तो क्या टांग खींचोगे? तो राजनीति में तो जाएँगे नहीं। तो राजनीति में जब जाना नहीं है तो कौन टांग खींचेगा? हमने तो वो भी टांग खत्म की हुई है। हाँ, जिसको जाना है समण संघ छोड़े, निकल जाए राजनीति में, जाए, सौ बार जाए सौ बार आए, कोई दिक्कत नहीं है। तो समण संघ में किसी की दादागिरी नहीं चलती। कोई ये नहीं कह सकता कि तुझे समण संघ में आने नहीं देंगे या तुझे समण संघ से जाने नहीं देंगे। हर व्यक्ति जो आज के समय S C S T OBC में आता है, पैदा हुआ है, वो समण संघ का पैदाइशी हकदार मेंबर है, उसका हक है। तो कोई किसी को रोक नहीं सकता। सबके बाप का समण संघ है, सबके दादा का समण संघ है, सबके परदादा का समण संघ है, सबकी परदादी का पर नानी का समण संघ है। तो समण संघ का मालिक समण संघ है, तो कोई व्यक्ति है नहीं, तो टांग कौन खींचेगा? हाथ ही खींच सकते हो, जुड़ ही सकते हो, जोड़ ही सकते हो। तो समण संघ के अंदर कोई किसी को धौंस में नहीं ले सकता, क्योंकि समण संघ में एक व्यक्ति का व्यक्तिवाद का कोई निर्णय चलता नहीं। सारी सभा बैठती है, निर्णय लेते हैं, बहुमत से पास हो गया तो नियम बन गया। तो कौन इसको करेगा, तो कौन इसको रोकेगा, तो कौन इसको टोकेगा? इसलिए समण संघ के अंदर कोई किसी की टांग नहीं खींच सकता, ना पहले कभी किसी ने खींची है, ना आप खींच सकता है, क्योंकि समण संघ की टांग ही नहीं है। इसको आप खुल के कह सकते हो कि यहाँ हम एक दूसरे की टांग नहीं खींचते, बिल्कुल दावे के साथ कह सकते हो। और कोई ये प्रूव कर दे कि समण संघ में यहाँ टांगे हैं, तो वो टांगे समण संघ के अंदर एक डिसीजन होगा, बैठेंगे, टांग को निकाल के बाहर कर देंगे। हमको चाहिए नहीं टांग किसी की, हमको तो हाथ चाहिए, कंधे से कंधा चाहिए हमको तो। तो वो यहाँ चल रहा है। और यही खास बात है इसकी, जो तेजी से लोग जुड़ रहे हैं, क्योंकि उनके खून में है, उनके जीन में है। वो पहले और पुराने समण संघी हैं, दुनिया के सबसे पुराने समण संघी हैं, बुद्ध से भी पहले के। जो नए लोग आए हैं उनको बता दें कि जब बुद्ध बुद्ध नहीं थे, खाली सिद्धार्थ गौतम थे, तो सिद्धार्थ गौतम एक बार झगड़ा हुआ, जहाँ वो रहते थे, उस जगह को साक्य कबीला बोलते थे और एक नदी पड़ती थी रोहिणी बीच में और उसके पल्ली तरफ़ कोलिय नाम के कबीले में लोग रहते थे। दोनों ही दही उगाया करते थे। दही को बाद में धान और धन कहने कहने लगे तो उसको पानी ज़्यादा चाहिए और पानी बरसात का आता था वहाँ, कि ज़मीन से पानी नहीं आता था। तो वो कोलिये जो लोग थे, वो पानी अपनी तरफ़ ज़्यादा मोड़ लेते थे। इधर साकियों को पानी चाहिए, उनकी फ़सल सूखती थी तो झगड़े रहते थे उनमें हर साल। तो साकियों ने कहा कि आपके झगड़ा खत्म करते हैं, आपके युद्ध करते हैं इनसे, लड़ते हैं आपके आपके इनको पीटेंगे। तो ये निर्णय हुआ, पूरा समण संघ बैठा जो साक्यों का था। वहाँ निर्णय हुआ युद्ध करेंगे, सिद्धार्थ गौतम ने मना कर दिया, मैं युद्ध में नहीं जाऊँगा। क्योंकि सिद्धार्थ गौतम सबसे रिच व्यक्ति थे वहाँ पे, उनके एक हज़ार हल चला करते थे, जैसा बाबा साहब Ambedkar ने बुद्ध एंड his dhamma में लिखा हुआ है। तो सिद्धार्थ गौतम से कहा कि तुमने संघ की बात नहीं मानी तो पनिशमेंट होगी। तो पनिशमेंट में उनको शाक्य जो कबीला था वो छोड़ना पड़ गया। ये उनका देश निकाला एक तरह से। वही कत बोलते हैं इसको, वही कत दंड है ये, जो बाद में बुद्ध ने भी दिया था छंद को। तो वही का दंड उनको दिया गया, बाहर कर दिया गया। आज भी चौपालों में कहते हैं इसकी रोटी पानी बंद, ये बरादी से बाहर हो गया। तो बरादी से बाहर का जो नियम है वही कत का पुराना नियम है हमारा, जिसको हमें सजा देनी होती है उसको हम समाज से बाहर कर देते हैं, कहते हैं इसका हुक्का पानी बंद, आज से ये समाज से बाहर, वही नियम चलता है। और हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में तो खूब दबा के चलता है। तो वो वो जो नियम था समण संघ का, वो वहाँ अप्लाई हुआ। इसका मतलब समण संघ सिद्धार्थ गौतम के समय था और सिद्धार्थ गौतम जब तक बुद्ध नहीं बने थे तो उससे पहले भी चलता था, इसलिए पुराना है। और पूरे गांव-गांव में चलता है, हर जगह चलता है, जिसको पंचायत के नाम से कहते हैं, पंच परमेश्वर के नाम से कहते हैं। और वही नियम है, वही नियम है, हाथ के हाथ पंचायत बैठती है, हाथ के हाथ किसी को मुखिया बनाती है, हाथ के हाथ बात आती है, हाथ के हाथ फैसला होता है और फिर वो फैसला मानना होता है, पंचों का फैसला मानना पड़ेगा। वही नियम दोबारा से है। ये नियम यहाँ दोबारा से इसलिए लेने पड़े क्योंकि हमारे जो संगठन है वो बहुत ज्यादा है। उनतीस लाख संगठन जो रजिस्टर्ड हैं और उनमें चार लाख एक्टिवेट हैं, टोटल इकतीस लाख हैं, जिनमें दो लाख उनके हैं। और दुनिया की सारे देशों में सबसे ज्यादा संगठन, सारी दुनिया के इतने मिला के संगठन नहीं है जितने हमारे अकेले S C S T O B C के हैं। बड़े शर्म की बात है। और फिर भी हम, हमारे सारे अधिकार चले गए, यानी संगठन हमारे अधिकार नहीं बचा पाए, जबकि हम संगठनों को लगातार जैसे वो कहते हैं उनको पैसा भी देते हैं, उनकी बात भी मानते हैं, सब काम करते हैं। क्योंकि संगठन वाले लोग ये नहीं सोचते कि 6743 जो हमारी जातियाँ हैं वो हमारे 6743 टुकड़े हैं पुराने संघ के, जो बुद्ध से पहले संघ था। और अब उन्होंने उनतीस लाख संगठन बना के हमारे उनतीस लाख टुकड़े और भी कर दिए। तो हम हमेशा से बात करते रहते हैं कि उनतीस लाख संगठन है, उन्होंने हमें टुकड़े किए हैं। आज यहाँ जाति की बात चली तो जाति की बात कर लेते हैं, क्योंकि जाति की बात हम करते नहीं है, बहुत छोटी बात है जाति की। तो अब छह हजार सात सौ तैंतालीस टुकड़े हैं जाति के, जबकि संगठनों के उनतीस लाख हैं। तो हम ज्यादा बड़े टुकड़ों की बात ज्यादा करते हैं कि उनतीस लाख संगठन अगर जुड़ जाए तो फिर जाति की बात करें। मगर आज यहाँ जाति की बात शुरू में चली तो जाति की बात कर लेते हैं। समण संघ किसी चीज से भागता नहीं है, ये खास बात है। और समण संघ के पास पुराना सारा जवाब है। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.